नमस्कार! पूनम की आवाज चैनल में आपका स्वागत है. हमारी आज की कहानी बहुत ही ज्यानवर्धक है. चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी. राजा भर्तरी का मूल नाम प्रार्थी है. राजा भर्तरी महान चक्रवर्ती समराथ विक्रमादित्य के बड़े भाई थे. प्राचीन समय में उज्यैनी शहर के परम प्रतापी राजा हुए थे. विक्रमादित्य विक्रमादित्य के पिता महाराज गंधर्व सेन थे और उनकी दो पत्नियों थी. एक पत्नी के पुत्र थे. विक्रमादित्य और उनकी दूसरी पत्नी के पुत्र थे. व्रत हरी यानी भर्तरी भर्तरी विक्रमादित्य से बड़े थे. इसलिए राजा गं प्रचलित कथाओं के अनुसार राजा भरतरी की दो पत्नियों थी, लेकिन फिर भी उन्होंने पिंगला से तीसरा विवाह किया। राणी पिंगला बहुत ही सुन्दर थी और इसी वज़े से भरतरी तीसरी पत्नी पिंगला पर अत्यधिक मोहित हो गए थे। और हैरत अंगेज कहानी। कथाओं के अनुसार प्राचीन समय की बात है। शिकार के लिए जंगल की ओर जा रहे थे तो रास्ते में एक और राज्य आया। राजा भरतरी जब उसे राज्य में से गुजर रहे होते हैं तभी उन्हें एक बगीचे में एक बहुत ही सुन्दर स्त्री बैठी हुई दिखाई देती है। राजा की नजर उस स्त्री पर पढ़ती है। तो वो राजा के मन को भाजाती है और उसके मन में उसे स्त्री से विवाह करने का विचार आता है। राजा भरतरी अपने घोडे से उतर कर उस स्त्री के पास जाते हैं और उसे कहते हैं कि सुन्दरी तुम कौन हो और तुम कहां रहती हो। राजा की बात सुनकर वो स्त्री राजा से कहती है कि पहले आप मुझे ये बताए कि आप कौन है और मुझे ये सब क्यूं पूछ रहे हैं राजा उसे स्त्री को कहता है कि सुन्दरी मैं उज्जैनी का राजा भरतरी हूँ मैं तुम्हारे इस तेजस्वी और आकर्शक सुन्दर रूप को देखकर तुम पर मोहित हो चुका हूँ और मैं तुमसे विवाह करना चाहता हूँ इसके बाद राजा भरतरी उससे पूछता है कि क्या तुम मेरे इस विवाह के प्रस्ताव को सुईकार करोगी तब वो सुन्दर स्त्री राजा भरतरी से कहती है कि है राजन मैं तुमसे विवाह तो कर सकती हूँ परन्तु उससे पहले विवाह के लिए आपको मेरे पिताजी से आज्या लेनी होगी क्यूंकि मेरे माता पिता ने मुझे जन्म दिया है और मैं उनकी आज्या के विरुद्ध जाकर कोई ऐसा कार्य नहीं करूंगी जिससे मुझे मेरे पूरे जीवन में पच्चताना पड़ उसे स्त्री की यह बात सुनकर राजा भर्तरी उसकी बात से सहमत हो गए उसे स्त्री के पिता उसे राज्य के राजा थे उसके बाद राजा भर्तरी उसे स्त्री के पिता के पास जाते हैं राजा भर्थरी ओम से कहते हैं कि महाराज मैं इस राज्य के पास वाले राज्य उज्जैनी से आया हूँ मैं वहां का राजा भर्थरी हूँ मैं जैसे ही अपने राज्य को पार करके आपके राज्य में प्रवेश किया तो मुझे आपकी यह सुन्दर और आकरशक पुत्री दिखाई दी आपकी पुत्री को देखकर वो इससे प्रेम कर बैठा हूँ और मैं आपकी पुत्री से विवाह करना चाहता हूँ अगर आपकी आज्या हो तो मैं आपकी पुत्री को अपने राज्य की रानी बनना चाहता हूँ उसके बाद उसे स्त्री का पिता यानी वो राजा बहुत सोच विचार करता है और काफी सोच विचार करने के बाद राजा भरतरी को अपनी पुत्री से शादी करने की इजाज़त दे देता है उसके बाद वो राजा अपनी पुत्री पिंगला और राजा भरतरी का विवाह करवा देता है राजा अपनी सुन्दर पत्नी इनल को लेकर अपने राज्य में आ जाते हैं उसे राजकुमारी से विवाह करके वो बहुत खुश होते हैं क्योंकि उसके जैसे सुन्दर स्त्री उसके राज्य में और कोई नहीं थी राजा भरतरी अपनी पत्नी की सुन्दर तक को देखकर अपने आपको बहुत भाग्यवान समझने लगे हैं राजा अपनी इस तीसरी पत्नी पिंगला पर काफी मोहित थे वे उसे पर अंधा विश्वास भी करते थे राजा भरतरी अपनी पत्नी के मुह में पढ़कर राज्य के प्रती अपने कर्तव्यों को भी भूल गए थे ऐसे ही कुछ दिन बीच जाते हैं राजा भरतरी अपनी आकरशक और सुन्दर पत्नी पर मोहित होने के कारण ठीक से अपने राजकाज के कारियों पर भी ध्यान नहीं दे पता था इस तरह धीरे धीरे समय निकलता गया और कुछ वर्ष बीट गए एक दिन राजा भरतरी अपने सैनिकों के साथ जंगल में शिकार के लिए जाते हैं राजा जंगल में एक हिरन काशकर करने के लिए तीर चलाते हैं और हिरन को घायल कर देते हैं हिरन के शरीर के उसे घाव से उन बहने लगता है उसे खून को देखकर राजा भरतरी अपने मन में ही सोचने लगते हैं कि मैं अपनी पत्नी इनल से बहुत प्यार करता हूँ परंतु आज मैं पगला की एक परी परीक्षा लूँगा और ये देखूंगा कि जितना प्रेम मैं अपनी पत्नी से करता हूँ क्या उतना ही प्रेम मेरी बारानी पिंगला भी मुझसे करती है कुछ सोच विचार करने के बाद राजा भरतरी अपने एक सैनिक को बुलाते हैं और उनसे कहते हैं कि सैनिक मैं रानी पिंगला की परीक्षा लेकर ये देखना चाहता हूँ कि वो मुझसे कितना प्रेम करती है अब तुम्हें एक काम करना होगा मैं तुम्हें इस हिरन के खून में भिगो कर अपने कपड़े देता हूँ और तुम मेरे इन कपड़ों को लेकर जाओ और रानी पिंगला से कहो कि रानी साहिबा जंगल में शिकार करते समय महाराज को एक शेर ने मार दिया है हो सकता है ये सुनने के बाद भी रानी पिंगला तुम्हारी बातों पर विश्वास ना करें अगर राणी पिंगला विश्वास ना करे तो तुम उन्हें मेरे दिये हुए ये खून से सने कपड़े दिखा देना सने की यह बात सुनकर राजा उसे सने क से कहता है कि पहले तुम मुझे ये बताओ कि तुम राजा की बात मानोगे या फिर राणी की राजा भरतरी की बात सुनकर वो सैने क दुविधा में पढ़ जाता है फिर वो राजा की बात मानकर राजा द्वारा दिये गए कपडों को अपने कपडों में अपने पीछे छुपकर रोता हुआ राजमहल की तरफ चला जाता है सैनिक राज महल में जाकर रोते हुए राणी पगला से कहता है कि राणी साहिबा अभी अभी कुछ एक शन पहले में और महाराज यहां से शिकार करने के लिए गए थे हम जैसे ही जंगल में पहुँचे तो जंगल में एक शेर ने महाराज पर जपट्टा मार दिया उन पर आकरमन कर दिया और जिस कारण महाराज की मृत्यू हो गई राणी साबा उसके बाद वो शेर महाराज को मार कर खा गया उसे सैनिक की यह बात सुनकर राणी पिंगला को बिलकुल भी विश्वास नहीं हुआ राणी क्रोधित होकर उसे सैनिक से कहती है कि मूर्ख सैनिक तुम्हें शर्म नहीं आती तुम अपनी राणी साहिबा से अपने महाराज की मृत्यू का इतना बड़ा जूठ बोल रहे हो अगर मेरे पती यानी इस राज्य के राजा एक शेर के जहपटते में आकर मर गए तुम कैसे बच गए? राणी पिंगला की यह बात सुनकर वो सैनिक भई भी भी थोकर कापने लगा बारानी से कहता है राणी साहिबा जी समय महाराज पर उसे शेर ने आकरमन किया था उसे समय मैं एक व्रिक्ष के उपर चड़कर अपने प्राण बचाए थे किसी तरह से अपने प्राण बचाकर मैं महल तक पहुंचा हूँ यह बाते सुनकर भी राणी पिंगला सैनिक की मानने से इनकार कर देती है और उसके बाद वो सैनिक राजा के खून से सने कपड़े राणी पिंगला को दिखाते हुए कहता है कि है राणी साहिबा अगर आपको मेरी बात पर विश्वास नहीं हो रहा तो आप स्वयम ही महाराज जी के मुह से सने हुए इन कपड़ों को देख लीजिए इन कपड़ों को देखकर आपको मेरी बात पर विश्वास हो जाएगा महरानी पिंगला ने जैसे ही महराज के सने हुए कपड़े देखे तो उन्हें महराज के करने का विश्वास हो गया और उसी क्षण अपने पती के मरने के सदमे में रानी पिंगला की भी मौत हो गई दूसरे दिन जब राजा भरतरी अपने महल में वापस आते हैं महल में आकर देखते हैं तो उसे अपनी सबसे प्रिया रानी मरी हुई मिलती है राजा अपनी पत्नी की मृत्यू होने पर सोचने लगते हैं कि मेरी पत्नी कितनी अच्छी थी और वो मुझसे कितना प्रेम करती थी काश मैं अपनी मृत्यू की जूठी खबर ना दी होती तो रानी आज जिन्दा होती मेरे एक छोटे से जूट के कारण मेरी पत्नी ने अपनी जान दे दी धन्य है ऐसी पती व्रतास्त्री जिसने मेरे एक छोटे से जूट के लिए अपने प्राण त्याग दिये उसके बाद राजा अपनी पत्नी की लाश के पास बैठ कर उठ पुठ कर रोने लगे और राजा रानी की मृत्यू के कारण बहुत दुखी हो गया जब राजा रानी के दुख में रो रहा था उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो अब क्या करे इस समय वहाँ पर एक तपस्वी गुरू गोरखनात जी का आगमन हुआ गुरू गोरखनात जी वहाँ जाकर अपना कमंडल जोर से नीचे फेकते हैं तो वो कमंडल फूठ जाता है गुरु गोरखनाथ राजा से पूछता है कि राजन तुम क्यूं रो रहे हो उसके बाद राजा उसे साधु महराज से कहते हैं कि महराज मैं अपनी पत्नी से बहुत प्रेम करता था परंतु मैं अपनी पत्नी की यह परीक्षा लेना चाहता था कि जितना प्रेम मैं अपनी पत्नी से करता हूं क्या उतना ही प्रेम मेरी पत्नी भी मुझसे करती थी है और इसके चलते मैंने एक छोटा सा जूट बोला था और उसे जूट के कारण ही मेरी पत्नी ने अपने आप को मृत्यू का भोग बना लिया अब मैं अपनी पत्नी की इस पठीवरता को देखकर रो रहा हूं गुरू गोरकनाथ जी राजा से कहते हैं कि अब उनकी मृत्यू का शक करने का कोई फाइदा नहीं है वो अपने तूटे हुए कमंडल की ओर इशारा करके कहते हैं कि देखो र अब तुम्हारी रानी भी जिन्दा नहीं हो सकती राजा गुरू गोरकनाथ जी से कहते हैं गुरू जी आप ही कुछ करें आप चाहे तो मेरी रानी को जीवित कर सकते हैं राजा भरतरी को अपनी बात ना मानता देखकर गोखाना जी कहते हैं कि अगर तुम चाहो तो मैं त परन्तु इसके लिए मेरी एक शर्थ है। राजा ने जैसे ही गोरकनाथ जी के मुख से इस बात को सुना की, वो साधु महाराज उसकी पत्नी को जिन्दा कर सकते हैं। इस समय वो राजा रुची के पैरों में पढ़ गया और उनसे कहने लगा की है। गुरु जी आप ही मेरे दाता हो, आप ही मेरे विधाता हो। आप मेरी पत्नी को फिर से जिन्दा कर दीजिए। आपका बहुत एहसान होगा। गोरक राज जी कहते हैं, मैं आपकी पत्नी को जीवित तो कर दूंगा पर मेरी एक शर्थ है। तुम्हें मेरी यह शर्थ पूरी करनी होगी। उसके बाद मैं तुम्हारी पत्नी को जिन्दा कर दूँगा। जब राजा उर्क राज जी से उसे शर्थ के बारे में पूछता है तो गुरु गोरखनाथ जी कहते हैं कि अगर आपके राज्य में कोई भी व्यक्ती मेरे इश्क मंडल के जैसा कमंडल बना दे तो मैं तुम्हारी पत्नी को फिर से जीवित कर दूँगा। गोरखनाथ जी की यह बात सुनकर राजा अपने राज्य के सभी कारीगरों को महल में बुलाता है और उन्हें गुरु जी के कमंडल जैसा कमंडल बनाने का आदेश देता है। साथ ही राजा ये घोशना भी करता है कि जो भी कारीगर गुरु जी के कमंडल के जैसा कमंडल बनाएगा उसको मैं अपने राज्य का आधा हिस्सेदार बना दूंगा राजा। कि यह घोशना सुनकर सभी कारीगरों ने आधा राजय पाने के लालच में सुन्दर संदर कमंडल बनाएं और किसी भी कारीगर द्वारा उन गुरु जी के कमंडल जैसा कमंडल नहीं बना ये देखकर गोरखनाथ जी मना कर देते हैं तो वो राजा गुरु गोरखनाथ जी के चरणों में गिर पड़ता है और गोरखनाथ जी से विनती करते हुए कहता है कि गुरु जी हम आपकी यह शर्थ तो पूरी नहीं कर पाए हम इसमें सफल रहे परन्तु आप मेरी पत्नी को फिर से जिन्दा कर दीजिए मैं आपका एहसान जिन्दगी भर नहीं भूलूंगा राजा के बार-बार मिलते करने पर पूरक राज जी उसे पर दया कर देते हैं और महारानी को फिर से जीवित कर देते हैं राजा अपनी पत्नी को फिर से जिन्दा देखकर बहुत ही प्रसन होता है। गुरु पुर्ख राज जी वहां से अंतर ध्यान हो जाते हैं तो वो राजा इसे एक चमतकार मानने लगा। अपने राज काज का सारा काम छोड़ बैठा और अपना पूरा समय अपनी पत्नी के साथ गुजरने लगा। राजा भरतरी का एक चोटा भाई था जिसका नाम विक्रम था। आपका कर्तव्य है इस राज्य की रक्षा करना है परन्तु आप एक स्त्री के मोह में पढ़ चुके हैं आपको उसे स्त्री के अलावा और कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। विक्रम अपने असफल में जाता है। वहां पर कुछ घोड़े उसे बहुत ही कमजोर दिखाई पड़ते हैं। विक्रम उसे सैनिक से मिलता है जो उनका ध्यान रखता था और उससे कहता है कि इन घोड़े को ठीक तरह से भोजन भी खिलते हैं। फिर भी यह सभी घोड़े इन दिन कमजोर क्यूं होते जा रहे हैं। मैं ये कई दिनों से देख रहा हूं परंतो दिन बा दिन प्रत्य घोड़ा कमजोर होता जा रहा है। ऐसा क्यूं हो रहा है उसके बाद वो सैनिक राजा के छोटे भाई विक्रम को बताता है कि महराज मैं आपको सच ही बता देता हूं। ये घोड़े दिन बा दिन इसलिए सूखते जा रहे हैं क्योंकि हमारी जो रानी साहिबा है वो रातरी के दो बजे। इन में से कोई एक घोड़ा चुनती है और उसे घोड़े पर बैठकर ना जाने कहां जाती हैं। और सुबह होने पर ब्रह्म मुहूर्त में घोड़े को तेज गती से भागते हुए लाती हैं, जिसकी वजय से घोड़े आकर सीधा गिर जाते हैं। इस तरह से यह सभी घोड़े धीरे-धीरे कमजोर होते जा रहे हैं। राजा का छोटा भाई विक्रम सैनिक से यह बात सुनता है तो वो आश्चर्य चकित रह जाता है कि आखर मेरी भाभी इतनी रात को कहां जाती है। ये बात सोच सोचाच कर वो बहुत परेशान होने लगा। उसके बाद विक्रम उसे सैनेक से कहता है की आज रात्री के समय तुम्हें यहाँ पर मत रहना, आज रात्री में तुम्हारी जगा घोडे के पास मैं रहूंगा। घोडे की रखवाली मैं करूंगा। आज मैं देखता हूँ कि आखर मेरी भाभी कहां जाती है और क्यूं जाती है। उसके बाद राजा के छोटे भाई विक्रम ने उसे सैनिक को वहां से जाने का आदेश दे दिया और स्वयम उन घोडे की देखभाल करने लगा। जैसे ही रातरी के दो बजाते हैं तो राजा का छोटा भाई विक्रम देखा है कि उसके भाई की पतनी आती है और उन घोडे में से एक फरतीला घोडा ढूंड कर उसके उपर बैठी है और जैसे ही जाने लगती है विक्रम उसके घोडे के सामने आ जाता है और अपनी भाभी क को जाने से रोक लेता है तो रानी विक्रम से कहती है कि देवर जी आप मेरे रास्ते की बीच में क्यूं आए हो भाभी की बात सुनकर विक्रम उनकी किसी भी बात का कोई जवाब नहीं देता और उनसे सीधा एक ही सवाल पूछता है कि पहले आप मुझे ये बताये कि आप इत प्राहट के मारे उसे पसीना आने लगता है फिर भी वो विक्रम को कुछ नहीं बताती रानी की चुप्पी देखकर विक्रम समझ जाता है ये कहीं ना कहीं तो किसी से मिलने जा रही है यह मेरे भाई और इस राज्य के राजा को धोखा दे रही है विक्रम को देखकर रानी गोडे से उतर जाती है और अपने महल में वापस जाकर सो जाती है परन्तु जैसे ही वो सुभर जल्दी उठती है तो वो रानी सोचने लगती है कि आज मेरे देवर जी ने मुझे जाते हुए पकड़ा है और वो मुझे पर भी शक कर रहे हैं जैसे ही सुभर होगी तो मेरे देवर विक्रम अपने बड़े भाई यानी मेरे पती को सारी बातें बता देगा वो उन्हें सारी बातें बताई तो क्यों ना उससे पहले मैं कुछ ऐसा करूं जिससे विक्रम की किसी भी बात का मेरे पती पर कोई भी असर ना पड़े उसे यही ठीक लगता है और उसके बाद वो राणी अपने प्रिय चरित्र को दिखाने लगती है राजा भरतरी के उठने से कुछ समय पहले राणी अपने बालों को खोल देती है वो अपने कपडों को भी फाड लेती है और कक्षा में जमीन पर लेज जाती है जैसे ही राजा नीन से उठकर खड़ा होता है तो वो देखता है कि राणी कर जोर से रो रही है राजा भरतरी राणी से कहता है कि है प्रिया आखिर तुम नीचे क्यूं पड़ी हो और तुम क्यूं रो रही हो तुम्हारे इन कपड़ों को किसने फाड़ है तब रानी चालाकी के साथ आंसू बहते हुए अपनी बात कहती है कि मैं तुम्हें क्या बताऊं तुम्हारे भरता तुम्हारे छोटे भाई विक्रम ने आज मेरी इज़्जत पर हाथ डाला है मुझ जैसी पती व्रतास्त्री पर अपनी गंदी निगाह डाली है एक छोटे से जूट के कारण उसे रानी ने राजा के लिए अपनी जान भी दे दी थी इसलिए राजा अपनी रानी पर पूर्ण विश्वास करता था राजा को उसकी बात पर विश्वास नहीं हो जाता है राजा भरतरी जैसे ही इस बात को सुनता है तो वो अपने छोटे भाई विक्रम को बुलाता है और उसे कर जोर से दांतों लगता है उसे इसकी सजा देने की बात करता है फिर राजा सोचता है कि यह मेरा छोटा भाई है इसलिए इसे मृत्यू दंड देना तो अच्छा नहीं रहेगा राजा अपने छोटे भाई विक्रम को कहता है कि विक्रम तुमने आज अपनी मान सम्मान भापी के साथ बहुत गलत किया है इसलिए मैं तुम्हें ये सजा देता हूँ कि आज से तुम इस राज्य से दूर चले जाओ अपने जीवन में कभी भी तुम इस राज्य में वापस लोट कर बताना विक्रम जब अपने बड़े भाई के मुह से यह आदेश सुनता है तो उनके आदेश का पालन करता है और वो वहां से दूर चला जाता है परन्तु जाते जाते विक्रम अपने बड़े भाई से कहता है कि मैं यहां से जातो रहा हूं लेकिन जाने से पहले मैं आपसे एक बात कहता हूं कि तुम अपनी की पटीवरता पत्नी पर इतना मोह दिखा रहे हो इससे बचकर रहना इतना कहकर विक्रम उसे राज्य को छोड़ कर चला जाता है उसके जाने के बाद रानी बहुत ज्यादा खुश हो जाती है अब उसे किसी प्रकार का भय नहीं था उसे रात फिर से रानी उसे पुरुष से मिलने के लिए जाती है जिस पुरुष से मिलने वह पहले जाया करती थी उसे मिलने पर वह उसे पुरुष से कहती है कि तुम अब इस जंगल में रोजाना मत आया करो और मैं भी रोजाना तुम्हारे पास इस जंगल में मिलने के लिए नहीं आउंगी हम एक काम कर सकते हैं तुम ऐसा करो कल सुबह राजमहल में आओ राजमहल के अंदर जाकर तुम मेरे पती यानी महराश्ट्रा से महल में नौकरी के लिए आवेदन करना और उसके बाद तुम महल में ही रहना जब तुम महल में रहोगे तो हमारे रोजाना ही मुलाकात होगी उसे पुरुष से ये कहकर वो राणी वापस महल में आ जाती है और फिर जैसे ही सुबह होती है तो राणी का वो प्रेमी महल में आता है राज महल में आकर राजा भरतरी से निवेदन करने लगता है कि है राजन मैं आपके पास के राज्ये के नगर से आया हूँ और मेरे घर में एक पूरी मन है वो बहुत बीमार है और मुझे कहीं कुछ काम नहीं मिल पा रहा है आप मेरी मदद करते थे तो मेरा घर का गुजारा भी चल जाता मैं अपनी बुद्धी मा का ठीक से ख्याल रख पाता हूँ वो रानी भी वहीं बैठी बाती उसकी बाते सुन रही होती है उसकी बाते सुनकर मन ही मन बहुत प्रसन होने लगती है उसके बाद राजा भरतरी उसकी स्थिती को देखकर उसे अपने महल में काम करने का आदेश दे देता है रानी के उसे प्रेमी का नाम अश्वसेन था अब अश्वसेन राजा का आदेश पाकर महल में काम करने लगा जैसे ही राणी राजा से नायुश प्रकार कुछ पल के लिए दूर होती है तो राणी अपने उसे प्रेमी अशुब सेन से मिल लेती और इस तरह काफी समय तक चलता रहा राणी अपने पती की आँखों में धूल जोंक रही थी और राजा को इस बात का बिलकुल भी पता नहीं था क्योंकि राजा अपनी पती व्रता पत्नी से बहुत प्रेम करता था उसे बहुत ही पवित्र मन करता था राजा भर्तरी को ये पता नहीं था कि जिसको वो इतना प्रेम करता है वो उसी की आँखों में धूल जोंक रही है उसके बाद एक दिन राजा भर्तरी फिर शिकार करने के लिए जंगल में जाता है जैसे ही राजा जंगल में प्रवेश करता है तो राजा को जंगल में वही संथ तपस्वी गुरू उर्ख राज जी दिखाई देते हैं जिन्होंने रानी को जिन्दा किया था गुरू गोरखनात जी को देखकर राजा भर्तरी उनके पास जाते हैं प्रणाम करके आशिरवाद लेने लगते हैं तो गुरू गोरखनात जी राजा के मुख की तरफ देखते हुए कहते हैं कि है राजन मैं तुम्हारे इस तेजस्वी चहरे को देखकर तुम्हारे इस आकरशक बुक को देखकर बहुत ही परेशान हूँ और तुम बहुत ही भोले स्वभाव के हो। इसलिए लोग तुम्हें बेवकूफ बनाते हैं। राजा द्वारा उचित आदर्श सतकार के कारण पस्चिमी गुरु आती प्रसंग थे। प्रसंग होकर गुरु गोरखनात जी ने राजा भरतरी को एक अमर फल दिया और कहा कि तुम इस फल को ग्रहन करो। ये खाने से तुम सदैव जवान बने रहोगे। कभी बुढ़ापा नहीं आएगा। सदैव सुन्दर्ता बनी रहेगी। राजा उसे फल को गुरु कुल राज्य से ले लेते हैं। ये चमतकारी फल देकर गुरु कोर्खा जी वहां से चले गए। फल को लेकर राजा भरतरी सोचने लगते हैं कि अमर होकर मैं क्या करूंगा। मुझे जवान और सुन्दर्ता की क्या आवश्यक्ता है क्योंकि राजा अपनी पत्नी पर अत्यधिक मोहित थे। अतुन्होंने सोचा कि मेरी पत्नी मुझे बहुत प्रेम करती है क्योंकि मेरी पत्नी ने मेरे एक बार जूट बोलने पर मेरे लिए अपनी जान दे दी थी, इसलिए इस फल को मुझे अपनी पत्नी को खिलाना चाहिए, मेरी पत्नी को हुई अमर होना चाहिए, यदि वो इस पदैव सुन्दर और जवान बनी रहेगी। उसके बाद वो राजा गुरु कोर खाना द्वारा दिये गए फल महल में आकर अपनी पत्नी पिंगला को दे देते हैं और उनसे कहते हैं कि रानी तुम इस फल को खाओ ये फल अगर तुम खा लोगी तो तुम हमेशा के लिए अम हो जाओगी तुम्हारी मृत्यू भी नहीं होगी ये कहकर राजा भरतरी उसे फल को रानी को दे देता है और वहां से चला जाता है रानी पिंगला भरतरी पर नहीं बलकि उसे राजे के कोतवाल पर ये बात राजा नहीं जानते थे राजा से उसे फल को लेकर रानी सोचती है कि इस चमतकारी फल को खाकर मैं क्या करूंगी मैं अमर होकर क्या करूंगी क्योंकि मैं तो अपनी जान से ज्यादा प्रेम अपने प्रेमी कोतवाल अशरसेन से करती हूँ इसलिए इस फल को मेरे कोतवाल पर भी अश्ट सेन को ही खाना चाहिए और उसे ही अमर होना चाहिए उसके बाद रानी उसे फल को अपने प्रेमी कोतवाल को दे देती है वो कोतवाल एक वैश्या से प्रेम करता था जैसे कोटवाल उसे चमतकारी फल को अपने हाथ में लेता है तो कोटवाल सोचने लगता है कि आखर मैं अमर होकर क्या करूंगा मुझे इस फल को नहीं खाना चाहिए वो सोचता है कि मुझे इस फल को अपनी प्रेमिका उसे वैशिय को देना चाहिए जिससे मैं बहुत प्यार करता हूँ उसके बाद वो कोतवाल उसे फल को वैशिय को देने चला जाता है और जाकर उससे कहता है कि तुम इस फल को खा लेना क्योंकि ये बहुत चमतकारी फल है इस फल को खाते ही तुम हमेशा के लिए अमर हो जाओगी तुम्हारी मृत्यू कभी नहीं होगी ये कहकर कोतवाल अपनी प्रेमिका को वो फल दे देता है और वहां से चला जाता है उसके जाने के बाद वो वैशिय उसे चमतकारी फल को देखकर सोचने लगती है कि आखिर इस फल को खाकर मैं क्या करूंगी क्योंकि अमर होकर मैं कौन सी सिध्धी हासिल कर लूंगी मुझे नर्क समान जीवन से मुक्ती नहीं मिलेगी इस फल की सबसे ज्यादा जरूरत हमारे राजा को है इस फल को मुझे इस राज्य के राज्य को देना चाहिए क्योंकि वो इस राज्य के पलक है सबका ध्यान रखते हैं राज्य हमेशा जवान रहेंगे तो लंबे समय तक प्रजा को सभी सुख सुविधाएं देते रहेंगे इसलिए इस चमतकारी फल के सही हकदार वही है उसे वैश्य को ये बात नहीं पता थी की ये फल एक संथ महात्मा ने उसे राजा भरतरी को ही दिया था और राजा भरतरी ने उसे फल को अपनी पत्नी पिंगला को दिया था उसके बाद उसे फल को रानी पगला ने अपने प्रेमी कोतवाल को दिया था और कोतवाल ने उसे फल को अपनी प्रेम का उसे वैश्य को दिया था उसे फल को देखकर वैशिय यही सोच रही थी कि इस फल को मुझे अपने राजा को दे देना चाहिए वो वैशिय चमतकारी फल को लेकर राजमल में पहुंच जाती है और राजा भरतरी के पास जाकर रहती है कि है राजन मैं आज इस दर्बार में एक बहुत ही अद्भुत और चमतकारी चीज लेकर आई हूँ राजा ने उससे पूछा कि ऐसी कौन सी चीज है तो वैश्या कहने लगती है कि महराज आज मैं एक ऐसा फल लेकर आई हूँ जो फल बहुत ही चमतकारी है इस फल को खाने के बाद मनुष्य कभी बूढ़ा नहीं होता है और नाहीं उसकी कभी मृत्यू होती होती है वो अमर हो जाता है उसकी बाते सुनकर राजा सच में पढ़ जाते हैं और वो सोचते हैं कि ऐसा ही एक फल तो उन्हें संत महात्मा ने दिया था और जैसे ही वो वैश्या राजा को उसे फल को देती है राजा वो फल देखकर एट प्रभू रह जाता है फल को देखकर राजा भरतरी समझ जाता है कि ये तो वही फल है जो मुझे संत महात्मा ने दिया था और मैं अपनी राणी पिंगला को दिया था उसके बाद राजा उसे वैश्या से पूछता है कि आखर तुम्हें क्या फल किस ने दिया तो वो वैश्या राजा से डर कर रहती है महाराज ये फल मुझे मेरे प्रेमी कोतवाल अश्वा सेन ने दिया था जो आपके दर्बार में काम करता है उसके बाद राजा कोतवाल को दर्बार में बुलाते हैं और उन्हें गुस्से से पूछते हैं कि ये फल तुम्हें कहां से प्राप्थ हुआ कोतवाल महाराज के गुस्से को देख कर डर जाता है और महाराज से कहता है कि महाराज अगर आप बुरा नाम मानो तो ये फल मुझे रानी पिंगला ने दिया है और कोतवाल से जवाब सुनकर राजा हडबड़ा जाता है और बहुत परिशान हो जाता है और यह सोचकर चिन्तित होने लगता है कि मैं अपनी पत्नी से बहुत प्रेम करता था, उसे पर बहुत विश्वास करता था, उसके बाद वो अपनी पत्नी को बुलाता है और अपनी पत्नी से कहता है कि प्रिया मैं तुम्हें ये फल दिया था। परन्तु ये फल इस कोतवाल के पास कैसे आया। राजा की बात सुनकर राणी भी घबरा जाती है। वो राजा के पैरों में गिर जाती है। राणी पिंगला राजा भरतरी से कह देती है कि महाराज ये सत्य है कि मैं इस कोतवल से प्रेम करती हूँ। और आपके छोटे भाई विक्रम ने आपसे जो भी कहा था वो भी सच था। रातरी के दो बजे बजे मैं इसी कोतवाल से मिलने के लिए जाती थी। ये सारी बाते सुनकर राजा भरतरी बहुत पश्चाताप करने लगता है। उसके बाद राजा सैनिकों को बुला कर अपने छोटे भाई विक्रम को ढूंडने का आदेश देता है। और विक्रम को बुलाकर अपने गले से लगाकर कहता है कि मेरे भाई मुझे बहुत बड़ी भूल हुई इस भूल का मैं किस तरह से पश्चाताप करूंगा राजा अपनी पत्नी को उसके प्रेमी कोतवाल को और उसे वैशिय को कारागार में डाल देता है और पत्नी के धोखे से राजा भरतरी के मन में वैराग्य जाग गया और वे अपना संपूर्ण राज्य अपने छोटे भाई विक्रम को सौप कर उज्जैन की एक गुफा में आ गए राजा भरतरी ने उसे गुफा में वर्षों तक तपस्या की राजा भर्तरी की कठोर पास्य से देवराज इंद्र भैभीत हो गए इंद्र ने सोचा कि भर्तरी वर्दान पाकर स्वर्ग पर आक्रमन करेंगे ये सोचकर इंद्र ने भर्तरी पर एक विशाल पत्थर गिरा दिया तपस्या में बैठे भरतरी ने उसे पत्थर को एक हाथ से रोक लिया और तपस्या में बैठे रहे इसी प्रकार कई वर्षों तक तपस्या करने से उसे पत्थर पर भरतरी के पंजे का निशान बन गया ये निशान आज भी बर्थडे की गुफा में राजा की प्रतिमा के उपर वाले पत्थर पर दिखाई देता है ये पंजे का निशान काफी बड़ा है जिसे देखकर सहज ही अंदाजा लगाया जा सकता है कि राजा भरतरी की कद काठी कितनी विशाल काए रही होगी उजेन के राजा भरतरी के पास राजा और उसके परिवार और उसके अतितियों के लिए भोजन बनाने के लिए 365 पाक शास्त्री यानी रसोई थे एक रसोई को वश में केवल एक ही बार भोजन बनाने का मौका मिलता था अगर आप ये जानेंगे कि राजा की उसके गुरू गोरखनाथ ने किस प्रकार परीक्षा ली थी तो आप बहुत हैरान हो जाएंगे कहा जाता है कि इस दौरान राजा भरतरी जब गुरू कोखनाथ जी के चरणों में चले गए थे तो भिक्षा मांग कर खाने लगे थे सथा अहनकार को जीत लिया है और द्रड निश्चे है शिश्यों ने कहा गुरू जी यह तो राजा धी राज हैं उनके यहां 365 तो बावर्ची रहते थे ऐसे भोग विलास के वातावरण में से आए हुए राजा कैसे काम क्रोध लोब रहित हो गए अपने शिश्यों की यह बात सुनकर गुरू गोरक नाथ जी ने थरी से कहा भरती जो भंडारे के लिए जंगल से लड़कियां लेकर आओ राजा भरतरी नंगे पैर गए जंगल से लड़कियां एकत्रित करके सर पर बोज उठा कर ला रहे थे गोरा नाथ जी ने दूसरे शिश्यों से कहा की जो उसको ऐसा धक्का मारों की बोज गिर जाए चेले गए उन्होंने ऐसा धक्का मारा की बोज गिर गया और भरतरी भी गिर गए भर्थरी ने बोज उठाया लेकिन ना चेहरे पर शिकन ना आँखों में आज के गले ना होंट फड़के गुरु जी ने चेलों से कहा देखिये ने क्रोध को जीत लिया है शिश्य बोले गुरु जी अभी तो और भी परीक्षा लेनी चाहिए थोड़ा सा आगे जाते ही गुरु जी ने योग शक्ती से एक बहस रच दिया गोरक राज जी भर्थरी को महल दिखा रहे थे सेवक और युवतियां नाना प्रकार के व्यंजन आदी से उनका आदर सतकार करने लगे भर्थरी युवतियों को देखकर कमी भी नहीं हुए और उनके नखरे पर क्रोधित भी नहीं हुए चलते ही गए पुर्खनाथ जी ने शिश्यों से कहा अब तो तुम लोगों विश्वास हो ही गया है कि भर्थरी ने काम क्रोध लोब आदी को जीत लिया है शिश्यों ने कहा गुरुदेव एक परीक्षा और लीजिये गोर्खनाथ जी ने कहा कि ठीक है उसके बाद उन्होंने पृत्वी को बुलाया और कहा कि पृत्वी हमारा शिश्य बनने के लिए परीक्षा से गुज्रना पड़ता है जो तुमको एक महीना मरू भूमी में नंगे पैर पैदल यात्रा करनी होगी बर्थडे अपने निर्दिष्ट मार्ग पर चल पड़े पहाडी इलाका लंगटे लंगटे राजस्थान की और पहुंचे अड़कती बालू कड़ाके की धूप भूमी में पर रखो तो बस चल जाए एक दिन दो दिन यात्रा करते करते शायद बीत गए सात्वे दिन गुरू गोरकनाथ जी अद्रिश्य शक्ती से अपने प्रिय चेलों को भी साथ लेकर वहाँ पहुंचे गोरकनाथ जी बोले देखो ये भर्थरी जा रहा है मैं अभी योग बल से व्रिक्ष खड़ा कर देता हूँ व्रिक्ष की शायद में भी नहीं बैठेगा अचानक व्रिक्ष खड़ा कर दिया गया चलते चात्री का पर व्रिक्ष की छाया पर आ गया तो ऐसे उच्छल पड़े मानों अंगारों पर पैर पड़ गया हो मरू भूमी है व्रिक्ष कैसे आ गया चाया वाले व्रिक्ष के नीचे पैर कैसे आ गया गुरु जी की आग्या थी मरू भूमी में यात्रा करने की कूद कर दूर हट गये गुरू जी प्रसन हो गए की देखो कैसे गुरू की आग्या मानता है जिसने कभी पर गली से नीचे नहीं रखा वो मारू में चलते चलते पेड की छाया का स्पर्ष होने से अंगारे जैसा एहसास करता है गोरखनात जी तेल ही दिल में केले की द्रड़ता पर बहुत खुश हुए लेकिन और शिश्यों के मन में इरश्या थी शिश्य बोले गुरू जी यह तो ठीक है लेकिन अभी तो परीक्षा पूरी नहीं हुई गोरखनात जी रूप बदल कर भरतरी से मिले और बोल जरा छाया का उप्योग कर लो भरतरी बोले नहीं मेरे गुरू जी की आग्या है कि नंगे पैर मरुभूमी में चलूं गोरखनात जी ने सोचा कि अच्छा कितना चलाते हो देखते हैं थोड़ा आगे गए तो खराज जी ने योग बल से कांटे पैदा कर दिये ऐसी कटीली जाड़ी की उनका फटे पुराने कपडों को जोड़ कर बनाया हुआ वस्त्र फट गया पैरों में शूल चुभने लगे फिर भी ने ए तक नहीं की बिर्थरी तो और अंतरमुख हो गए ये सब सपना है गुरु जी ने जो आदेश दिया है वही तपस्या है ये भी गुरु जी की कृपा है अंतिम परीक्षा के लिए गुरु क्राज जी ने अपने योग बल से प्रबल तप पैदा किया प्यास के मारे भरती के प्रान कांथ तक आ गए तभी गोरखनाथ जी ने उनके अत्यन्त समीप एक हरा भरा व्रिक्ष खड़ा कर दिया जिसके नीचे पानी से भारी सुराही और सोने की प्याली रखी थी एक बार तो भरतरी ने उसकी ओर देखा पर तुरंत ख्याल आया कि कहीं गुरु आजा भांग तो नहीं हो रही है उनका इतना सोचा ही हुआ कि सामने से गोरखनाथ जी आते दिखाई ने दंडवत प्रणाम किया गुरु जी बोले शाबाश भारी पर मांग को अश्ट सिद्धी देलू नवसिद्धी देदू तुमने सुन्दर संडार व्यंजन ठुकरा दिये युवतियां तुम्हारे चरण पुकारने के लिए तयार थी लेकिन तुम उनके चक्कर में नहीं आये तुम्हें जो मांगना है वो मांग लोठारियों बोले गुरु जी बस आप प्रसन है मुझे सब कुछ मिल गया शिश्य के लिए गुरु की प्रसन्नता सब कुछ है आप मुझे संतुष्ट हुए मेरे करोड, पुन्य कर्म और यग्यतप सब सफल हो गए और हाँ जी बोले नहीं, भर्थरी अनादर मत करो तुम्हें कुछ ना कुछ तो लेना ही पड़ेगा कुछ ना कुछ तो मांगना ही पड़ेगा गुरु की यह बात सुनकर भर्ती सच में पड़ गए की मैं अब क्या करूँ इतने में उनकी नजर रेट में पड़ी एक चम्मच माटी हुई सी पर पड़ी उसे उठाकर भर्तरी बोले गुरु जी कांता फट गया है सी में ये धागा प्रो दीजिये ताकि मैं अपना कांता यानी वस्त्र, सीलुन, गुरु, गोरकनाथ जी और खुश हुए की हद हो गई कितना निर्पेक्ष है अश्टदिया नाव निधिया कुछ नहीं चाहिए मैंने कहा कुछ मांगो तो बोलता है कि सुई में जरा धागा डाल दो गुरु जी का वचन रख लिया कोई अपेक्षा नहीं की प्रथेरी तुम धन्य हो गए कहां उज्जैनी का समराट नंगे पैर मरुभूमी में एक महीना भी नहीं होने दिया साथ आठ दिन में ही परीक्षा में पास हो गए आज भी उज्जैन में भर थरी की गुफा स्थित है इसके संबंध में यह माना जाता है कि यहां पर थरी ने तपस्या की थी क्या गुफा शहर से बाहर एक सुनसान इलाके में है गुफा के पास ही शिप्रा नदी बह रही है गुफा के अंदर जाने का रास्ता काफी छोटा है जब हम इस गुफा के अंदर जाते हैं तो हमें सांस लेने में भी कठिनाई महसूस होती है गुफा की उंचाई काफी कम है अतह अंदर जाते समय काफी सावधानी रखनी होती है यहाँ पर एक गुफा और है जो की पहली गुफा से छोटी है यह गोपी चंद की गुफा है जो की भरतरी का भती जाथा यहां पर कैश भी काफी कम है गुफा में अंधेरा दिखाई देता है यहां की छट बड़े बड़े पत्थरों के सहारे टिकी हुई है गुफा के अंत में राजा भरतरी की प्रतिमा है और उसे प्रतिमा के पास ही एक और गुफा का रास्ता है इस दूसरी गुफा के बारे में ऐसा माना जाता है कि यहां से चारों धामों का रास्ता है और से देखने पर आपको गुफा के अंत में एक गुप्त रास्ता दिखाई देगा इसके बारे में कहा जाता है कि यहां से चारों धामों को रास्ता जाता है गुफा में भरतरी की प्रतिमा के सामने एक धनी भी है जिसकी रख हमेशा गर्म ही रहती है आशा करते हैं आपको ये कहानी पसंद आई होगी अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।